हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक और क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं और आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि bull call spread strategy के लिए आप STOCKS का सिलेक्शन कैसे कर सकते हैं। आपने कई जगह bull call spread strategy देखा होगा, लेकिन सारे लोग इस स्ट्रेटजी के बारे में बताते हैं, लेकिन ये नहीं बताते हैं कि इस स्ट्रेटजी के लिए हमें कौन से STOCKS में कब ट्रेड करने की ज़रूरत है और कौन से STOCKS में कब ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि ये जो स्ट्रेटजी है काफ़ी हद तक hedging strategy है जिसमें हम अपने ट्रेड को ओपन नहीं छोड़ते, अपने ट्रेड को हम काफ़ी हद तक प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे सही STOCKS का सिलेक्शन नहीं करेंगे तो यहाँ से हमें प्रॉफिट बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। अल्टीमेटली यहाँ पे हमें अपने ट्रेड को नुकसान में ही क्लोज करना पड़ेगा। इसलिए यहाँ पे STOCKS का सिलेक्शन बहुत ज़्यादा जरूरी है और वही चीज़ हम इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं। और जिन लोगों को bull call spread strategy के बारे में नहीं पता है, मैं आपको ओवरव्यू भी दूंगा कि bull call spread strategy है क्या। उसके बाद हम देखेंगे कि इसके बेसिस पे हम STOCKS का सिलेक्शन कैसे करेंगे। तो चलिए इसको हम सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका टाइटन का चार्ट है, डेली टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। अब यहाँ पे हमने टाइटन को ही क्यों SELECT किया है bull call spread strategy के लिए, ये चीज़ आपको यहाँ पे समझने की ज़रूरत है। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पे एक ओवरव्यू दे देता हूँ कि bull call spread strategy है क्या। सबसे पहले आपको नाम से ही पता होगा कि ये क्या है, नाम bull call spread. बुल है, that means यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम अपने ट्रेड को बुलिश साइड की तरफ ही रखना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। यानी यहाँ पे सबसे पहले हम कॉल ऑप्शंस को बाइंग करना प्रेफर करते हैं एक पार्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का। उसके बाद क्या करते हैं, हम इसको प्रोटेक्ट करने के लिए जिस भी स्ट्राइक प्राइस का हमने कॉल ऑप्शंस बाई किया उससे ऊपर के स्ट्राइक प्राइस का हम क्या करते हैं, वापस से हम कॉल ऑप्शंस को सेल कर देते हैं, जिससे हमारा जो ट्रेड है वो काफ़ी हद तक प्रोटेक्ट हो जाता है और लॉस यहाँ पे हमारा लिमिटेड हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा जिससे आप ये चीज़ समझ में आ जाएगा। अब देखिए, अभी ये आपका टाइटन 2600 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे अगर हमें bull call spread strategy apply करना होगा तो हम क्या करेंगे, 2600 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर लेंगे। फॉर एग्जांपल इसके कॉल ऑप्शंस को हम टेन रुपीज़ के प्रीमियम पे हमने बाई कर लिया। अब यहाँ पे हमारा मैक्सिमम लॉस कितना है, टेन रुपीज़ का मैक्सिमम लॉस है, लेकिन हमें इस लॉस को मिनिमाइज करने की ज़रूरत है क्योंकि हम इतना लॉस बियर नहीं कर सकते। तो हम क्या करेंगे, हम इससे ऊपर 2700 के आसपास वाला एक और कॉल ऑप्शंस लेंगे और उसको यहाँ पे हम सेल कर देंगे। उसका प्रीमियम आपका फाइव रुपीज़ के आसपास होगा। ये नहीं, अब जो मैक्सिमम लॉस हमारा टेन रुपीज़ था वो घट के कितना हो गया, फाइव रुपीज़ के करीब हो गया। यानी यहाँ पे हमारा प्रॉफिट भी थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि लॉसेस को यहाँ पे हमने मिनिमाइज कर दिया। यानी अगर मार्केट में कुछ भी हो जाए, कितना भी अगेंस्ट मार्केट मेरे चले जाए, मेरा यहाँ पे फाइव रुपीज़ से फाइव पॉइंट से ज़्यादा का नुकसान होता हुआ नहीं दिखेगा। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, bull call spread strategy, जहाँ पे हम अपने लॉसेस को मिनिमाइज करते हैं। यानी मार्केट मेरे अगेंस्ट गया तो हमें ज़्यादा नुकसान नहीं होना चाहिए, हम इस चीज़ को सिक्योर करते हैं। तो चलिए अब इस स्ट्रेटजी को हम समझते हैं और यहाँ पे हमने टाइटन के स्टॉक्स को क्यों SELECT किया, इसके अलावा और भी स्टॉक्स को हमने SELECT किया, वो चीज़ आपको समझने की ज़रूरत है। सबसे पहले हमें स्टॉक्स का सिलेक्शन कब करना है, जब स्टॉक्स में हमें रिवर्सल देखने को मिले या फिर हमें ब्रेकआउट देखने को मिले, तो हम उन्हीं दोनों स्टॉक्स का सिलेक्शन करेंगे। आप रैंडमली कोई स्टॉक्स का सिलेक्शन करके वहां पे आप bull call spread strategy के जरिए प्रॉफिट नहीं बना सकते हैं। रिवर्सल या फिर ब्रेकआउट के जरिए हम यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं। और यहाँ पे जो हमें ट्रेड लेना वो कहाँ पे ट्रेड लेना है, तो यहाँ पे हमें जब भी ट्रेड लेना है तो आपको ध्यान देना है कि सपोर्ट लेवल के आसपास ही ट्रेड लेने की जरूरत है। दो चीज आपको ध्यान देना है, पहला कि यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलना चाहिए, रिवर्सल या फिर ब्रेकआउट देखने को मिलना चाहिए। और दूसरा पॉइंट जो हमें ध्यान में रखने की जरूरत है कि जब भी यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट करेंगे हमें चेक करना है कि सपोर्ट लेवल का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। विदाउट सपोर्ट लेवल हम इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर आप टाइटन को देखो, देख सकते हैं ये जो लेवल है ये हमारे लिए इनिशियल में क्या काम कर रहा था, रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था। जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है ये रेजिस्टेंस सपोर्ट में कन्वर्ट होता हुआ दिख गया। अब यहाँ पे प्राइस नीचे है, इस सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट किया। आप चाहो तो यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे, ये ओल्ड डेटा हम रिसेंट डेटा पे जाना चाहेंगे। दोबारा से आया और इसी सपोर्ट लेवल को ये रिस्पेक्ट किया और यहाँ से प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ निकला। पहला कैंडल ग्रीन क्लोजिंग दिया, दूसरा कैंडल के आसपास यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। और यहाँ पे जो हम बाइंग साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे वो लेवल आपका आ जा रहा है 2586। तो यहाँ पे जनरली हमें क्या करना, हमें करना है 2580 के कॉल ऑप्शंस को बाइंग करना प्रेफर करना अगर आपको ट्रेड लेना है तो। लेकिन यहाँ पे हमें आपको समझाना, इसलिए यहाँ पे हम राउंड फिगर में 2600 जहाँ पे प्राइस अभी आपका चल रहा है इसी के कॉल ऑप्शंस को हम बाइंग करना प्रेफर करेंगे, इसके कॉल ऑप्शंस को हम बाई करते हैं। तो हमें कौन सा कॉल ऑप्शंस बाई करना उसका सिलेक्शन यहाँ पे हमने कर लिया। आपको हमेशा एट द मनी यानी तो ITM in the money call options को ही बाइंग करना प्रेफर करना है। अब हम इसके ऑप्शन चेन पे आना चाहेंगे और यहाँ पे आपको हमेशा एफ एन ओ स्टॉक्स का ही सिलेक्शन करना जरूरी है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे लेंगे 2600 के स्ट्राइक प्राइस का। अब देखिए इसका प्रीमियम लगभग 90 रुपीज़ के आसपास है, यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले 90 रुपीज़ के प्रीमियम वाला 2600 के कॉल ऑप्शंस को बाइंग करेंगे। लेकिन यहाँ पे अब हमें क्या करना, अपने कॉल को प्रोटेक्ट करना है। अब यहाँ पे मेरा जो मैक्सिमम पॉइंट रिस्क पे है वो 90 पॉइंट रिस्क पे, यानी अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट गया तो यहाँ पे मुझे 90 पॉइंट का नुकसान हो सकता है और इतना नुकसान हम बेयर नहीं कर सकते, इसलिए हम क्या करेंगे, अपने लॉसेस को कम करेंगे bull call spread strategy के जरिए। अब यहाँ पे हम ऊपर आएंगे और 2700 के कॉल ऑप्शंस को सेल करेंगे और इसका प्रीमियम आपका कितना है, 45 के आसपास है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होते रहता है, 45, 44 के आसपास है। तो इसके कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हमने सेल कर दिया। अब यहाँ पे जो 90 रुपीज़ का मेरा मैक्सिमम लॉसेस था, मैक्सिमम पॉइंट रिस्क पे था, वो घट के क्या हो गया, अब यहाँ पे मेरा जो मैक्सिमम लॉस होगा वो 45 पॉइंट का मैक्सिमम लॉस होता हुआ दिखेगा। अब इस लॉस को भी हम कम करेंगे, इस लॉसेस को भी हम अवॉइड करने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले हमें लॉसेस कम करना है। और अगर मार्केट मेरे फेवर में गया तो यहाँ पे मिनिमम जो मेरा प्रॉफिट होगा वो 45 पॉइंट का होगा। जितने मार्केट ऊपर जाएगा उतना ये जो डिफरेंस है वो इंक्रीज होता हुआ दिखेगा, क्योंकि इसका प्रीमियम आपका ज़्यादा इंक्रीज होगा और इसका प्रीमियम कम इंक्रीज होगा। तो इस तरीके से हमें 45, 50, 60 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा अगर मार्केट काफ़ी हद तक हमारे फेवर में जाता है तो। तो मिनिमम मेरा प्रॉफिट होगा 45 पॉइंट और मैक्सिमम लॉस होगा मेरा 45 पॉइंट। तो चलिए इस लॉस को भी हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं टेक्निकल चार्ट के जरिए, वो यहाँ पे हम समझते हैं। तो वापस से हम टाइटन के डेली चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे हमने क्या देखा है कि यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, प्राइस में हमें रिवर्सल देखने को मिला, यानी सपोर्ट के करीब प्राइस आया है और यहाँ से आपका रिवर्सल दिखाया है। अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे हम एसएल भी यूज करेंगे, यानी जैसे ही प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आएगा, यानी इस लेवल के करीब आएगा या फिर इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा, हम क्या करेंगे, अपने पोजीशंस को एग्जिट करेंगे। लेकिन यहाँ पे हमारे पास दो ट्रेड है, हम किसको एग्जिट करेंगे, हमने सबसे पहले 2600 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे बाई किया, पहला ट्रेड ये हो गया। दूसरा ट्रेड हमने क्या लिया था, 2700 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हमने सेल किया है। तो जब यहाँ पे हमारा एसएल हिट होगा तो सिर्फ हम इस ट्रेड को एग्जिट करेंगे जो हमारा प्राइमरी ट्रेड है, 2600 के कॉल ऑप्शंस को जो हमने बाई किया उसको यहाँ पे हम एग्जिट करेंगे। अब यहाँ पे जो एग्जिट करने के क्रम में हमें कितना हो सकता है, लगभग 25 तो 30 पॉइंट का यहाँ पे हमें नुकसान हो सकता है, उससे ज़्यादा का नुकसान नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे हम ब्रेकआउट और रिवर्सल के लिए जा रहे हैं और वहाँ पे हमें ज़्यादा नुकसान उठाना नहीं पड़ेगा, ये भी मैक्सिमम आपको होता हुआ दिखेगा। और अगर हम इस ऑप्शंस को होल्ड करते हैं, कॉल ऑप्शंस को जो हमने सेल किया 45 का प्रीमियम है, इसको होल्ड करते हैं तो प्राइस आपका नीचे आएगा और 45 5 पॉइंट छोड़ दीजिए, एनी how 40 point का प्रॉफिट हमें आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से मार्केट मेरे अगेंस्ट गया है और यहाँ पे हम मार्केट में एक्टिव रहते हुए उसके बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट करेंगे। ओवरऑल दस पॉइंट का प्रॉफिट हम यहाँ से भी निकाल सकते हैं मार्केट के सिचुएशंस को देखते हुए, उसके बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट करके। तो bull call spread strategy के बारे में आपको बहुत लोग बताते होंगे, लेकिन आपको ये नहीं बताते हैं इसमें आपको स्टॉप लॉस भी रखना है और स्टॉक का सिलेक्शन कैसे करना है, और उसके बाद हमें रिवर्सल और ब्रेकआउट को प्ले करना है। और इस तरीके से आप मार्केट अगेंस्ट में जाने के बावजूद भी आप थोड़ा बहुत प्रॉफिट निकाल सकते हैं, यानी इतना तो आप कर ही सकते हैं कि आपको लॉसेस नहीं होगा। अगर मार्केट आपके फेवर में गया तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट तो मिलता हुआ ही दिखेगा। तो इस तरीके से आपको bull call spread strategy को अप्लाई करना है और ट्रेड करना है। तो ऐसे हमने कई सारे STOCKS का सिलेक्शन किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका टाइटन है, महिंद्रा एंड महिंद्रा है, सिप्ला है। इसी STOCKS में भी आपको ऐसे ही आपको ब्रेकआउट और रिवर्सल देखने को मिलेगा। उस STOCKS पे भी आएंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना है, चार्ट पैटर्न सीखना या फिर कैंडलस्टिक सीखना है, तो उसके लिए हमने एक स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया है। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और वहाँ पे हमने इस तरीके से डिजाइन किया कोर्स को कि आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं, खुद से आप मार्केट में जाके ट्रेड कर सकते हैं और आप चाहो तो stock market में आप पार्ट टाइम कैरियर भी बना सकते हो। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर विजिट कीजिए। पसंद आता आप, आप इनरोल, रिपीट, अगर आपको कोर्स अच्छा लगता है तो आप उसको इनरोल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दूसरे STOCKS पे आ गए। ये आपका महिंद्रा एंड महिंद्रा, यहाँ पे भी अगर हम देखें तो देख सकते हैं ये जो लेवल है आपका क्या काम कर रहा है, सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे जब भी हमें ट्रेड इनिशिएट करना है, सपोर्ट लेवल के करीब ही ट्रेड इनिशिएट करना है और रिवर्सल और ब्रेकआउट पे ही ट्रेड लेना है। और आप देख सकते हैं ये 1200 का साइकोलॉजिकल लेवल भी है, यहाँ पे भी आपका आया। अब यहाँ पे आने के बाद प्राइस में हमें शार्प रिवर्सल देखने को मिला है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एट द मनी 1220 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाई करना प्रेफर करेंगे, जो भी प्रीमियम होगा उसके करीब। उसके बाद यहाँ पे अगर रेड कैंडल बना, जैसे हमने बाई कर लिया, यहाँ पे रेड कैंडल बना, अब मार्केट में हमें थोड़ा सा डर लगने लग गया, तो मार्केट मेरे फेवर में जाने के बावजूद भी हम यहाँ पे क्या करेंगे, 1260, 1280 या फिर 1300, जो भी आपको सही लगता है इसके कॉल ऑप्शंस को आप क्या कर सकते हो, सेल कर सकते हो। इस तरीके से आपका यह क्या बन जाएगा, bull call spread strategy बन जाएगा। अगर मार्केट यहां से मेरे अगेंस्ट जाता है तो मुझे भी काफी हद तक कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा या फिर लॉसेस कम होगा। और इस तरीके से यहाँ पे हम लोएस्ट पॉइंट जो भी बना वहां पे हम एसएल रख के जो हमारा कॉल बाय वाला ट्रेड है उसको एग्जिट करेंगे और जो हमने सेल वाला ट्रेड लिया उसको हम कंटिन्यू करके हम थोड़ा बहुत प्रॉफिट निकाल सकते हैं या फिर जो हमें लॉस उठाना पड़ा एसएल हिट होने का।
उस लॉस को यहाँ पे हम रिकवर भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको इस स्ट्रेटजी में ज़्यादा कोई नुकसान नहीं होगा अगर आप ठीक तरह से काम करेंगे तो। ऐसे ही अगर हम एक और STOCKS की बात करें तो यहाँ पे आप सिप्ला में भी इसी तरीके से काम कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे क्या कुछ बना है, यहाँ पे आपका राउंडिंग टॉप पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है और यहाँ पे आप मान सकते हैं कि ये क्रूशियल सपोर्ट लेवल है या फिर नेक लाइन है, इसके करीब आता हुआ दिखा। अब दो चीज हो सकता है, इस नेक लाइन को ब्रेक करके प्राइस नीचे जाएगा तो हमें डाउन साइड में ब्रेक डाउन देखने को मिलेगा, या फिर अगर इसको ब्रेक करके प्राइस ऊपर साइड की तरफ जाता है तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे, यानी कॉल ऑप्शंस को हम बाई करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, ऊपर अगर और जाता है तो हम ऊपर के स्ट्राइक प्राइस के कॉल ऑप्शंस को सेल भी कर सकते हैं। तो जैसे ही प्राइस अगर इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा तो हमारा ये स्ट्रेटजी काम नहीं आएगा। ये स्ट्रेटजी तभी काम आएगा जब इसको ये सपोर्ट के रूप में रिस्पेक्ट करता हुआ दिखेगा। तो, तो उम्मीद करते हैं ये जो स्ट्रेटजी है BULL CALL SPREAD, इसमें हमें STOCKS का सिलेक्शन किस बेसिस पे करना है आपको समझ में आ गया होगा। और इसके लिए थोड़ा सा आपको मेहनत करना होगा क्योंकि इसके लिए कोई स्कैनर नहीं है, आपको STOCKS अपने वॉच लिस्ट में डालना होगा और आपको देखना होगा। और आप वैसे STOCKS का सिलेक्शन आसानी से कर सकते हैं जो कि आपका एक साइकोलॉजिकल लेवल पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है और वो साइकोलॉजिकल लेवल सपोर्ट के रूप में भी काम करता हुआ दिखेगा। थोड़ा सा मेहनत करना और इस तरीके से आप स्टॉक SELECT करके प्रॉफिट बना सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।